आज से आठ साल पहले की बात करो तो किसी एमएसएमई को अगर एक्सपोर्ट करना होता था तो वो ट्रेड फेयर जाती थी, अनगिनत लोगों से बात करती है, अपने ओवरसीज़ वाले रिलेटिव से बात करती है और किसी तरह एक एक्सपोर्ट ऑर्डर ढूंढ ढांड के लेके आती। बट एक्सपोर्ट ऑर्डर का मिलना तो सिर्फ शुरुआत भरती, उसके बाद कई सारी चीज़ें पिक्चर में आ जाती थी, जैसे कि आपका पेमेंट टर्म्स हो गया, कंप्लाइंस हो गया, लाइसेंसिंग हो गया, logistics हो गया, सी एच ए हो गया, फॉरवर्डिंग हो गया। और अगर आपने ये सारी चीज़ें किसी तरह कर भी ली तब भी उसके बाद इस बात का डर लगा रहता था कि माल पहुँचने के बाद बायर पैसे देगा कि नहीं देगा। नहीं दिया तो गई भैंस पानी में। एक एक्सपोर्ट ऑर्डर किसी तरह मिला था और वो भी अब बायर कह रहा है कि माल में दिक्कत है, हम पैसे नहीं देंगे। अगर आप कोई बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है तो ये सारी चीज़ों को टैकल करना बहुत मुश्किल नहीं होता, क्योंकि बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के पास टीम भी होती है और ओवरसीज़ में लिंक भी होता है। बट आज की डेट में एमएसएमईज़ की बात करें तो ये हमारे देश के जीडीपी में अराउंड 25% का कंट्रीब्यूशन देती है और हमारे देश में जो जितना एक्सपोर्ट होता है उसका 50% इन एमएसएमईज़ के द्वारा ही किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हुई कैसे, किस तरीके से इतना बड़ा चेंज आया एमएसएमईज़ के एक्सपोर्ट में, इन सारी चीज़ों को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत कुछ आप लोगों को सीखने को मिलेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपांकर और मैं पिछले आठ साल से as a custom house agent Delhi port में अपनी कंपनी के लिए कंप्लाइंस और इंपोर्ट एक्सपोर्ट का पार्ट देख रहा हूँ और आप लोग देख रहे हैं scalepay, जहाँ पे हम बात करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड की और इंपोर्ट एक्सपोर्ट की। वैसे तो ई कॉमर्स की शुरुआत बहुत पहले हो चुकी थी, बट 2013 में पिक्चर में आता है Amazon. 2015 में उन्होंने लॉन्च किया अपना Amazon ग्लोबल सेलिंग और फिर क्या था, Amazon ग्लोबल सेलिंग ने एक ऐसा प्लेइंग फील्ड दिया हमारे एमएसएमईज़ को कि अब वो बिना किसी चिंता के अपने प्रोडक्ट्स को पूरी दुनिया में कहीं भी भेज सकते थे और उनको पेमेंट टर्म्स और दूसरी चीज़ों की चिंता करने की भी कोई ज़रूरत नहीं थी। अब तक Amazon ग्लोबल सेलिंग के द्वारा अराउंड 120 मिलियन इंडियन प्रोडक्ट्स को ऑलरेडी लिस्ट किया जा चुका है Amazon के प्लेटफॉर्म पे और अराउंड पैंतीस हज़ार एक्टिव सेलर्स हैं Amazon के प्लेटफॉर्म पे जो ऑल ओवर वर्ल्ड में अपना प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं और एक्सपोर्ट कर रहे हैं। बट बट सबसे बड़ी दिक्कत पता है क्या थी, जब Amazon 2013 में इंडिया में आया था और उसने अपनी ग्लोबल सेलिंग सर्विसेज शुरू भी कर दी थी, बट उसके बाद भी बहुत ज़्यादा कुछ एफर्ट बहुत ज़्यादा कुछ इफेक्ट आया ही नहीं था इन एमएसएमईज़ के बिहेवियर में, क्योंकि हम लोगों को हम लोगों को आदत थी ट्रेडिशनली बिजनेस करने की, पर्सनल इंटरेक्शन की। हम जाते थे दुकान पे और चीज़ों को देख के परख के फिर खरीदते थे। तो Amazon ग्लोबल सेलिंग भी बहुत बड़ा चेंज लेके आ नहीं पाया था। ये एक बहुत बड़ा हर्डल था कि डिजिटाइजेशन जो है हमारे देश में, डिजिटाइजेशन का एडॉप्शन इस टाइम पे इतना कम था कि जो ग्लोबल सेलर्स थे और जो Amazon पे सेलर्स थे और दूसरे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे सेलर्स थे वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कम थे। बट दिसंबर 2019 में क्या हुआ, पिक्चर में आता है कोविड। कोविड एक ऐसी चीज़ बन के आया कि दुनिया ने जिसके बारे में ना पहले कभी सुना था ना कभी देखा था और किसी को नहीं पता था इस चीज़ को किस तरीके से टैकल करना और किस तरीके से हैंडल करना है। दिसंबर 2019 में कोविड नाइन्टीन आने के बाद कई सारे स्टेट्स लॉकडाउन में जाने लगी, दुकानें बंद होने लगी, मार्केट्स बंद होने लगे, कई सारे बिजनेसेस के चलते बंद हो गए। सर्वे रिपोर्ट बताती है कि कोविड ने एमएसएमईज़ की अर्निंग में अराउंड 20 से लेकर 50% तक कमी कर दी थी और कई सारे बिजनेस बंद होने लगे क्योंकि उनको ऑपरेट करने के लिए उनके पास जो कैपिटल था वो था नहीं, कैश फ्लो बिल्कुल बंद हो गया था, क्योंकि जो हमारी एमएसएमईज़ थी वो कहीं ना कहीं क्रेडिट पे बहुत ज़्यादा काम होता था। हमारे एमएसएमईज़ में बहुत ही लोकल लेवल पे चीज़ें होती थी, क्रेडिट जो कैश फ्लो था वो बंद हो गया इस कोविड नाइन्टीन के चलते। बट इस कोविड ने वो कर दिया, ये ऑनलाइन कंपनी जो इतने सालों में नहीं कर पाई। कोविड ने हमारे MSMEs को डिजिटल बना दिया। अब डील्स एक साथ दुकान पे चाय पे बैठ के नहीं, Amazon और फ्लिपकार्ट में होने लगी। माल को फिजिकली देखना छोड़ के हाई डेफिनेशन इमेजेस के द्वारा खरीदा जाने लगा। कोविड ने इंडिया में जो अगले पाँच साल में डिजिटाइजेशन आने वाला था वो एक ही साल में ला दिया। 2020 के क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री में ग्लोबल ई कॉमर्स रेवेन्यू 80 परसेंट से ज़्यादा बढ़ गया इस कोविड नाइन्टीन के चलते। और इंडिया जो है cross border e commerce trade के मामले में टॉप टेन कंट्रीज में आ गया। इसी ई कॉमर्स रेवोल्यूशन के चलते यूपी के किसी छोटे से गांव में बैठे किसी छोटे से हैंडीक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर अपना जो माल है वो यूएस और यूरोप जैसे बड़े मार्केट्स में सेल कर पा रहा है और अपने प्रोडक्ट्स की एक पहचान बना पा रहा है। और फिर भी आज की डेट में देखो लोग जो है यूट्यूब पे ये ढूंढ रहे कि how to find buyers for export.
कुछ भी।
जैसे जैसे इंटरनेट का पेनिट्रेशन बढ़ रहा है वैसे वैसे Amazon और दूसरे बड़े ब्रांड MSMEs को एम्पावर कर रही है। ऑल्दो मुझे पता है कि अभी भी Amazon में और दूसरे जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं उन पर थोड़ी सी कहीं ना कहीं कोई दिक्कत है, क्योंकि वो जो है सेलर का डाटा यूज़ कर लेती है और जो हाई सेलिंग प्रोडक्ट्स हैं उसको अपने ही ब्रांड के अंडर में मैन्युफैक्चर करा के फिर वो बेचने भी लगती है। बट वो एक दूसरा इशू है। बट बट इसको रोकने के लिए भी गवर्नमेंट कई सारे स्टेप्स ले रही है, ई कॉमर्स पॉलिसीज़ में चेंज कर रही है और कॉम्पिटिटिवनेस को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है गवर्नमेंट के द्वारा भी। हाँ, सिर्फ Amazon ही नहीं, eBay, Etsy, Alibaba and even Walmart जैसे बड़े brand player e commerce export के फील्ड में आ रहे हैं और आज की डेट में ये कंप्लीट पैकेज ऑफर कर रहे हैं, जिसके चलते आपको सिर्फ अपने प्रोडक्ट्स की तरफ ध्यान देने की जरूरत है और इसको वर्ल्ड क्लास बनाने की जरूरत है, जो कि ऑलरेडी इंडिया के प्रोडक्ट्स हैं और यूएस और यूरोपियन मार्केट में इसको ज़्यादा प्रेफर किया जा रहा है ओवर चाइनीज़ गुड्स, क्योंकि आज की डेट में दुनिया ये समझ चुकी है कि चाइनीज़ गुड्स जो है वो सिर्फ देखने में अच्छे होते हैं, बट इंडियन गुड्स जो है वो देखने में ही नहीं, सिर्फ चलने में भी बहुत तकड़े होते हैं। Walmart भी अब इस ग्लोबल सेलिंग के गेम में उतर चुका है और उसने रिसेंटली वृद्धि सप्लाई डेवलपमेंट प्रोग्राम लॉन्च किया है, जिसके चलते वो MSMEs को एम्पावर करने वाली है global supply chains, global digital supply chains के नॉलेज के साथ, और पूरा का पूरा पैकेज ऑफर करने वाली है, जिसमें कि उनको बस अपने प्रोडक्ट्स के ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है और बाकी सारी चीज़ जो है वे Walmart ही संभालने वाला है, जैसे कि अब तक Amazon ग्लोबल सेलिंग कर रहा था। बट अभी भी कुछ हर्डल्स है जिसके चलते हमारी MSMEs जो है अभी भी ई कॉमर्स का पूरी तरह से बेनिफिट नहीं उठा पा रही। ई कॉमर्स ग्लोबल सेलिंग में अभी भी कई तरह के बहुत सारे MSMEs है जो नहीं सेल कर रहे हैं। बहुत सारे MSMEs, बहुत सारे एक्सपोर्टर्स आज की डेट में यूट्यूब पे ये सर्च करते हैं कि how to find buyers, how to find buyers, ये क्वेश्चन यूट्यूब में भरा पड़ा है।
Serious?
कोई अपनी तरफ से इसका आंसर करता है जो कि ठीक है, कहीं ना कहीं हर कोई नॉलेज प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा है, बट ये, ये जो एक एस्पेक्ट है ग्लोबल ई सेलिंग का, ये मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं लोग बहुत ज़्यादा इसको अंडर एस्टिमेट करते हैं और कहीं ना कहीं इसको मिस कर देते हैं, क्योंकि मैंने ज़्यादा यूट्यूबर्स को देखा नहीं है इसके बारे में बात करते हुए। मुझे लगता है कि global e global e commerce selling जो है वो बहुत पावरफुल प्लेटफॉर्म है, जिसके चलते आपकी प्रोडक्ट की पहचान जो है वो ओवरसीज़ में बहुत ज़्यादा अच्छे से होती है। कहीं ना कहीं आप लोगों का जो एक एक्सपोर्ट का खाता है वो खुल जाता है, आप छोटे ही लेवल में सही बट एक्सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। आपको एक ओवरऑल स्ट्रक्चर का पता चल जाता है कि एक्सपोर्ट किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से रेमिटेंस आती है, किस तरीके से सारी चीज़ें बैंक में काम करती है, एक्सपोर्ट से पहले का क्या प्रोसीजर है, एक्सपोर्ट से बाद, बाद का क्या प्रोसीजर है, थोड़ा सा आपको टेस्ट मिल जाता है एक्सपोर्ट्स का। लॉजिस्टिक हैंड होल्डिंग मुझे लगता है कि अभी भी एक छोटा सा प्रॉब्लम है, क्योंकि logistics जो है वो अभी भी थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, बट ये जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं ये कंप्लीट पैकेजेस के साथ आ रही हैं।
आपका, आपको सिर्फ इस माल पैक करके इन लोगों को देना होता है, बाकी डिलीवरी, डिस्पैच, फ्रेट वगैरह सारी ये कंपनीज आज की डेट में हैंडल कर रही हैं। कई लोगों ने बड़ी बड़ी कंपनीज़ के साथ, Amazon ने बड़ी बड़ी logistics कंपनी के साथ टाई अप किया है, खुद का logistics उन्होंने शुरू किया है। Amazon के पास खुद के प्लेन है, logistics प्लेन, कार्गो प्लेन्स है बहुत सारे। इसके अलावा भी बहुत सारे Walmart हो गया, Alibaba हो गया, हमारे देश के बहुत बड़े बड़े logistics प्लेयर्स के साथ टाइप किया हुआ है। तो आप लोगों को एक कंप्लीट पैकेज इस टाइम पे मिल रहा है। आप लोगों को बस अपने आइटम की क्वालिटी के ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है ताकि वो ग्लोबल लेवल पे कम्पीट कर पाए, और प्राइसिंग को ध्यान देने की ज़रूरत है। बाकी सारी चीज़ें ये लोग कहीं ना कहीं कर ही रहे हैं। तो आगे कुछ सालों में देखना बहुत बढ़िया रहेगा कि किस तरीके से हमारे MSMEs जो है लोकल से डिजिटल हो रही हैं और इन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स का यूज़ भी कर, करना शुरू कर रही हैं, क्योंकि गवर्नमेंट भी जो है उनको पता है कि ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जो है, e commerce global selling, e commerce export जो है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा पावरफुल टूल है। इसके अराउंड बहुत सारी पॉलिसीज़ पे गवर्नमेंट इस टाइम पे काम कर रही है और आने वाले टाइम में बहुत सारी नई नई पॉलिसीज़ आने वाली है जिससे कि कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगा और हमारी MSMEs को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा in terms of global selling, in terms of e commerce global selling. तो ये मेरा टेक था ई कॉमर्स ग्लोबल सेलिंग के ऊपर। मुझे लगता है कि बहुत पावरफुल प्लेटफॉर्म है और अगर आप लोग अब तक इसका यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप लोग यूज़ करना शुरू कर दीजिए। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अब तक बने हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर मैं इस तरह की वीडियोस लाता रहता हूँ related to import export and export and international trade. तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।